तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बजट projector के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोग आप में से बोल रहे थे भाई projector की वीडियो बनाओ। तो आज हम भाई एक बजट projector के बारे में बात करेंगे जो कि है PixPaq Prime. और ये जो projector है, जैसे बोला भाई बजट projector है तो ज्यादा महंगा भी नहीं है, ज्यादा सस्ता भी नहीं है, क्योंकि सस्ता होता तो फिर भाई उसमें फीचर वगैरह मिसिंग होते हैं। लेकिन जिस प्राइस रेंज में ये projector आता है इसमें आपको काफी इंटरेस्टिंग फीचर्स देखने को मिलेंगे। और ये जो projector है ना, india का फर्स्ट projector है जिसमें आप यहाँ पर इसकी Brightness है ना लैंप की, वो यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। क्या प्राइस है इस projector का उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन इस projector पर कुछ डिस्काउंट भी मिल सकता है आपको। तो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। बाकी PixPaq कंपनी की बात करें तो ये जो कंपनी है india के अलावा जापान में भी रजिस्टर्ड है, यानी कि जितने यहाँ पर आपको प्रोडक्ट मिलेंगे वो यहाँ पर जापान क्वालिटी स्टैंडर्ड के हिसाब से आपको मिलते हैं। तो क्वालिटी वगैरह यहाँ पर काफी सही होने वाली है, तो उसको हम चेकआउट करेंगे। तो बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं इसके अनबॉक्सिंग से, लेकिन वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले जैसा आपने देखा ये जो projector है इस तरह के बॉक्स में आता है और इसके बॉक्स के ऊपर इसके कुछ फीचर्स वगैरह लिखे हैं। जैसे यहाँ पर आपको 1080p की यहाँ पर नेटिव रेजोल्यूशन मिलती है, एंड्रॉइड यहाँ पर आपको जो 9 मिलता है, उसके अलावा यहाँ पर 4K HDR का सपोर्ट आपको मिलता है, तो ये सही है। उसके अलावा IPS LCD panel है यहाँ पर 6.1 इंचेस का, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक की स्टोन आपको कनेक्शन देखने को मिलता है। और बॉक्स कंटेंट की बात करें तो ऑब्वियसली यहाँ पर आपको सबसे पहले तो projector देखने को मिलेगा, और projector जैसा आप देखते हो भाई काफी बड़ा सा और काफी हैवी सा है ये projector, तो क्वालिटी मुझे यहाँ पर इस projector की काफी सही लग रही है। और उसके अलावा यहाँ पर बॉक्स में इसकी कुछ एसेसरीज है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इसका रिमोट देखने को मिल जाएगा, स्टैंडर्ड सा रिमोट है मगर बेसिक बेसिक से आपको सारे फीचर मिल जाएंगे। उसके अलावा इसकी पावर कोड आपको मिलती है, साथ में यहाँ पर HDMI cable आपको मिल जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर एवी केबल मिलती है, projector यूजर मैनुअल है जिसमें सारे फंक्शन वगैरह आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर एक क्लीनिंग क्लॉथ सा दिया हुआ है। उसके बाद इस projector के साथ आपको इस तरह से दो यहाँ पर थ्री ग्लासेस भी मिलते हैं, नीले लाल कलर वाले। और इस तरह का जो थ्री था ना हम बहुत पहले देखते थे, थोड़ा बहुत इफेक्ट दिख जाता है, लेकिन भाई मतलब मैं बोलूंगा कि इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होता। लेकिन अच्छी बात है आपको यहाँ पर ये जो थ्री ग्लासेस के साथ मिलते हैं। और फाइनली आपको यहाँ पर एक एक्स्ट्रा एयर फिल्टर भी दिया हुआ है, क्योंकि इस projector में आप यहाँ पर एक एयर फिल्टर लगा सकते हो तो वो बेटर रहता है, डस्ट वगैरह से थोड़ा सा बचाव हो जाता है। तो ये इसके बॉक्स की कंटेंट थी, लेकिन अब बात करते हैं इसके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो सबसे पहले डिजाइन जैसा आप देख सकते हो व्हाइट ब्लैक कलर का यहाँ पर कॉम्बिनेशन है। फ्रंट में यहाँ पर जैसे पियानो ब्लैक रहता है, ग्लॉसी सा, उस तरह से आपको लुक मिलेगी। उसके अलावा फ्रंट में इसका जो लेंस है जैसा यहाँ पर आप देखते हो काफी बड़ा सा है। फोकस को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको एक स्लाइडर सा दिया हुआ है जिसके ऊपर यहाँ पर एक कवर सा भी है, तो यहाँ पर डस्ट वगैरह से थोड़ा सा प्रोटेक्टेड रहेगा। उसके अलावा ये projector में आपको यहाँ पर एडवांस कूलिंग सिस्टम दिया हुआ है, तो दोनों तरफ projector के जैसा आप देखते हो यहाँ पर काफी बड़े बड़े से जो एयर वेंट्स मिलते हैं। और लॉन्ग आवर्स तक इस projector को यूज करने के बाद मुझे किसी तरह से कोई भी हीटिंग इशू नहीं दिखा इस projector में। उसके अलावा जैसे इसके बॉक्स में आपको एक एयर फिल्टर मिलता है, तो जो एयर फिल्टर है यहाँ पर आप इसको चेंज कर सकते हो। बाकी projector के पीछे की तरफ इसके आपको पोर्ट दिख जाएंगे, तो एक लैन पोर्ट है, यहाँ पर दो यूएसबी पोर्ट है, दो आपको यहाँ पर HDMI के पोर्ट मिलते हैं, ऑडियो पोर्ट है, एवी पोर्ट है और आईआर यहाँ पर जो रिसीवर है। और उसके अलावा यहाँ पर जो पावर पोर्ट आपको मिलता है, और पीछे यहाँ पर इसका जो फैन का आपको जो वेंट देखने को मिल जाएगा। बाकी इस projector को ऑपरेट करने के लिए ऊपर यहाँ पर इसके जो बटन वगैरह है तो यहाँ से आप इसको ऑपरेट कर सकते हो, अदरवाइज आपको यहाँ पर इसके रिमोट तो मिलता ही है। बाकी इस projector को आप यहाँ पर टेबल पे रख सकते हो, तो उसके लिए यहाँ पर नीचे की तरफ आपको इसका जो हाइट एडजस्ट करने वाला जो मैकेनिज्म दिया हुआ है, और या तो आप इसको अगर माउंट करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पर आपको ऑप्शन अवेलेबल है। तो ओवरऑल डिजाइन बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर projector की काफी सही है।
यहाँ पर जो प्लास्टिक यूज हुआ है या फिर जो मटेरियल यूज हुआ है वो मैं बोलूँगा कि काफी सॉलिड सा है। बाकी देख ही सकते हो ये जो projector है काफी बड़ा सा है। लेकिन अब बात करते हैं इस projector के यहाँ पर फीचर्स और स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर जैसे बताया ये जो projector है एक 1080p नेटिव रेजोल्यूशन के साथ आपको मिलता है। सिक्सटी हर्ट्ज का यहाँ पर आपको जो रिफ्रेश रेट मिलेगा। लेकिन उसके अलावा ये जो projector है 4K HDR भी सपोर्ट करता है एचडीएमआई के थ्रू। लेकिन जो नेटिव रेजोल्यूशन है जैसे बताया 1080p रहेगी। और Brightness जो आपको इस projector के साथ मिलती है वो मिलती है 9000 ल्यूमेंस की। और ये जो projector है india का फर्स्ट projector है जिसमें आप यहाँ पर Brightness वगैरह एडजस्ट कर सकते हो। तो ये काफी सही चीज है क्योंकि ये जो projector है इसका जो पावर कंजम्पशन है वो है यहाँ पर 160 वॉट का। लेकिन इसकी Brightness अगर आप कम करते हो तो यहाँ पर ये 125 वॉट यहाँ पर कंज्यूम करता है। बाकी इसमें आपको जो एलईडी लैंप दिया हुआ है उसकी जो अगर लाइफ की बात करें तो जो कंपनी का क्लेम है यहाँ पर है चालीस हजार घंटे, जो कि मैं बोलूँगा कि काफी बढ़िया। अगर आप रोज भी चार पांच घंटे यहाँ पर देखते हो तो आई थिंक सात आठ साल तो आराम से ये जो projector चल जाएगा। इस projector के साथ आप यहाँ पर साढ़े तीन सौ इंच तक की जो स्क्रीन है उसे प्रोजेक्ट कर सकते हो, लेकिन ऑब्वियसली उसके लिए काफी बड़ी जगह की जरूरत होगी। तो मैंने इसको यहाँ पर प्रोजेक्ट किया है वन ट्वेंटी इंच तक और मैंने इस projector को दस से बारह फीट की दूरी पर रखा हुआ है। तो यहाँ पर ये आराम से एक सौ बीस इंच की जो projector स्क्रीन है उसे यहाँ पर प्रोजेक्ट कर रहा है। ये projector five thousand to one के जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो के साथ आता है। तो यहाँ पर अगर आप इस projector को डार्क में यूज करते हो, जो कि मोस्टली हम डार्क में यूज करते हैं, तो यहाँ पर जो व्हाइट्स हैं वो प्रॉपर काफी ब्राइट रहते हैं और जो ब्लैक्स रहते हैं वो भी काफी डार्क रहते हैं। तो यहाँ पर जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है इस projector का मुझे काफी सही लगा है। और ये जो projector है इसमें आपको यहाँ पर Android 9 देखने को मिलता है। तो जितनी भी ऐप्स वगैरह रहती हैं वो यहाँ पर आप इसके जो ऐप स्टोर से यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो, जैसे कि यूट्यूब हो गया या फिर नेटफ्लिक्स हो गया। लेकिन यहाँ पर आपको वाइड वाइन एल थ्री का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो अगर आप नेटफ्लिक्स पे कोई मूवी वगैरह देखोगे तो वो फोर एटी पी पे ही चलती है। तो अगर आपको प्रॉपर टेन एटी पी या फिर फोर के में वीडियोस देखनी है तो यहाँ पर आप जैसे बताया कि एचडीएमआई के थ्रू यहाँ पर किसी भी मीडिया स्ट्रीमिंग डिवाइस से देख सकते हो। इस projector में यहाँ पर एक जीबी की रैम है और आठ जीबी की इंटरनल स्टोरेज है ऐप वगैरह इंस्टॉल करने के लिए। लेकिन उसके अलावा आप यहाँ पर पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क भी लगा सकते हो यूएसबी पोर्ट पे, और यहाँ पर ये फोर टीबी तक सपोर्ट करता है। projector की स्क्रीन और एंगल को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर आपको फोर डी कीस्टोन और डिजिटल कीस्टोन के अलावा यहाँ पर आपको ऑटो कीस्टोन का भी फीचर दिया हुआ है। तो किसी भी एंगल पे आप यहाँ पर जो स्क्रीन है प्रोजेक्ट करते हो तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो एंगल्स है उसे एडजस्ट कर लेता है। उसके बाद इस projector में यहाँ पर ड्यूल बैंड वाईफाई का भी सपोर्ट है, तो यानी कि आप 2.4 गीगाहर्ट्ज के अलावा 5 गीगाहर्ट्ज वाले जो वाईफाई उसे भी यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद इस projector में आपको 4.2 ब्लूटूथ देखने को मिलता है, तो किसी भी एक्सटर्नल जैसे हेडफोन्स को या फिर स्पीकर्स को आपको कनेक्ट करना हो तो इससे आप कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको इनबिल्ट जो स्पीकर्स भी देखने को मिलते हैं, तो इस projector में आपको यहाँ पर ड्यूल जो स्पीकर्स मिलते हैं फाइव फाइव वॉट के। और आउटपुट में बोलूँगा कि यहाँ पर काफी अच्छा खासा है। अगर आप एक्सटर्नल जो स्पीकर वगैरह नहीं यूज करें तो डेफिनेटली इससे काम चला सकते हो। लेकिन बेटर एक्सपीरियंस के लिए मैं हमेशा भी बोलूँगा कि भाई आप कोई साउंड बार या फिर जो डेडिकेटेड Home Theater सिस्टम वगैरह रहता है उसको यूज करो मूवी वगैरह देखने के लिए, तो वो थोड़ा बेटर रहेगा। तो फीचर्स वाइज ये जो projector है काफी अच्छे खासे फीचर्स के साथ आता है। लेकिन अब बात करते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट चीज है, वो है इसकी पिक्चर क्वालिटी। तो जैसे मैंने बताया ये जो projector है 1080p नेटिव रेजोल्यूशन के साथ आपको मिलता है और यहाँ पर जो पिक्चर की क्वालिटी मैं बोलूँगा कि भाई बहुत ही अच्छी है, काफी शार्प डिस्प्ले है और यहाँ पर विविध सिनेमा इंजन टेक्नोलॉजी इन्होंने यूज करी है, तो उसकी वजह से यहाँ पर काफी शार्प और क्रिस्प यहाँ पर जो आपको पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलती है। और कंपनी का क्लेम है कि यहाँ पर 99% तक यहाँ पर आपको जो कलर एक्यूरेसी मिलती है।
और मुझे भी यहाँ पर जो कलर्स वगैरह हैं वो मुझे काफी अच्छे लगे इस projector के। बाकी इस projector में आपको पिक्चर मोड्स वगैरह दिए हुए हैं, तो अपने हिसाब से आप यहाँ पर जो पिक्चर मोड्स है सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर विविध सेलेक्ट किया है और कलर्स वगैरह यहाँ पर इस मोड में काफी बढ़िया दिखते हैं। Brightness भी इस projector की मैं बोलूँगा कि काफी ब्राइट है। यहाँ पर जैसे बताया था नाइन हंड्रेड ल्यूमेंस की जो Brightness मिलती है, तो रूम में अगर थोड़ी बहुत भी एम्बिएंट लाइट रहती है तो भी यहाँ पर जो पिक्चर क्वालिटी है काफी सही रहती है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो यहाँ पर मैं बोलूँगा कि डेफिनेटली काफी सही है इस projector का। लेकिन ऑब्वियसली यहाँ पर जो projector है अगर आप डार्क में यूज करोगे तो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है और भी यहाँ पर अच्छा हो जाता है, जो कलर्स हैं और भी ज्यादा यहाँ पर पंची से हो जाते हैं। और ओवरऑल यहाँ पर इस projector की जो क्वालिटी है, पिक्चर क्वालिटी, वो काफी सही है। projector के जो कॉर्नर्स हैं वो भी यहाँ पर काफी शार्प रहते हैं। और अगर आप इस projector को जैसे प्रेजेंटेशन वगैरह के लिए यूज करना चाहते हो तो यहाँ पर जो टेक्स्ट वगैरह है वो भी यहाँ पर काफी शार्प रहता है। उसके अलावा जैसे बताया फोर के एच डी आर यहाँ पर ये जो projector है सपोर्ट करता है। तो जैसे मैं यहाँ पर जो एक्सबॉक्स के साथ इसको मैंने कनेक्ट किया हुआ है और फोर के एच डी आर की जो यहाँ पर परफॉर्मेंस है इस projector की वो भी मुझे काफी सही लगी है। लेकिन अगर आप इस projector को गेमिंग वगैरह के लिए लेना चाहते हो, जैसे मैंने बताया मैंने एक्सबॉक्स के साथ इसे कनेक्ट किया है तो मैंने कुछ गेम्स वगैरह ट्राई करी थी और गेमिंग के टाइम पर मुझे लगता है कि यहाँ पर इसकी जो परफॉर्मेंस है ठीक ठाक है। थोड़ा बहुत यहाँ पर जो आपको लेटेंसी देखने को मिलती है, लेकिन अगर आप थोड़ा कैजुअल गेमिंग करना चाहते हो तो projector पे इस पर कर सकते हो। और बड़ी स्क्रीन में भाई गेमिंग वगैरह करने का तो मजा ही कुछ और है। तो ओवरऑल ये जो projector है PixPaq Prime, मुझे लगता है कि काफ़ी फीचर रिच यहाँ पर ये projector है। डेफिनेटली यहाँ पर पिक्चर क्वालिटी मुझे काफ़ी सही लगी है। और ओवरऑल अगर आपको एक बजट में projector चाहिए तो ये जो projector है आप इसे कंसिडर कर सकते हो। और इस projector के प्राइस की बात करूँ तो जैसे मैंने शुरू में बताया था, ये जो projector है ज़्यादा महंगा भी नहीं है और ज़्यादा सस्ता भी नहीं है, क्योंकि सस्ते होते हैं तो ऑब्वियसली फिर फीचर्स वगैरह के साथ आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। लेकिन जैसा आपने देखा यहाँ पर जो फीचर्स हैं इस projector के काफ़ी बढ़िया है। और इस projector को अगर आपको खरीदना होगा तो करंट जो प्राइस है इसका यहाँ पर है अट्ठाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। लेकिन अगर आप यहाँ पर A D five coupon code use करते हो तो आपको यहाँ पर पाँच हज़ार का जो डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जो आपको projector पड़ेगा ये पड़ेगा तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का। तो बीस हज़ार के आसपास अगर आपका बजट है तो डेफिनेटली बोलूंगा कि आप यहाँ पर ये जो projector है इसे यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो। मुझे इसकी क्वालिटी, पिक्चर क्वालिटी काफी सही लगी, फीचर्स वगैरह मुझे यहाँ पर काफी अच्छे लगे हैं। तो अगर आपने इस projector को खरीदना होगा तो इसका जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हो। और इस projector को आप यहाँ पर PixPaq की वेबसाइट से खरीद सकते हो या फिर डी डील डॉट इन है, वहां से भी आप इसको परचेज कर सकते हो। और यहाँ पर आपको कैश ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन मिलता है। और सीओडी का सीन ये रहता है, आपको थाउजेंड रुपीज अपफ्रंट पे करने होते हैं और रिमेनिंग अमाउंट यहाँ पर आप डिलीवरी के टाइम पर पे कर सकते हो। तो आपको कैसे लगा ये PixPaq Prime, ये मुझे आप कमेंट करके बताओ। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं इसी तरह की एक एक्साइटिंग वीडियो के साथ और मैं अमन आपको मिलूंगा अगली बार।